हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? बढ़िया, चलिए वेरी नाइस। तो कल के लेक्चर में कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए। अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट में क्वेश्चन आपका छोड़ सकते हैं या फिर FESBOOK PAGE पे भी मुझे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। तो हम पढ़ रहे थे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, हमने शुरू कर लिया था, उसके हमने एक या दो कॉन्सेप्ट्स जितने भी मैंने आपको बताए हैं उतना हम कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। तो अब देखते हैं आगे कि आगे नेक्स्ट कॉन्सेप्ट लिख लेना कि नेक्स्ट कॉन्सेप्ट में हम क्या कहना चाहते हैं। तो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट लिखिए, present, present perfect versus present perfect versus present perfect continuous, present perfect versus present perfect continuous tense. Okay, देखेंगे कि दोनों में डिफरेंस क्या है, ठीक है। या फिर हम प्रेजेंट परफेक्ट कब यूज़ करते हैं या प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस कब यूज़ करते हैं या दोनों ही यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो बेटा जिन्होंने अब तक, अ, जो डायरेक्ट आज का लेक्चर देख रहे हैं वो पहले अपने पुराने लेक्चर्स ज़रूर देख लेना, तभी आपको समझ में आएगा। ओके, तो मैं यहाँ पे ये नहीं बताऊंगी आपको कि प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस क्या होता है या कैसे निकालते हैं, प्रेजेंट परफेक्ट क्या होता है या कैसे निकालते हैं। फर्स्ट लेक्चर में मैं आप सबको सारी चीज़ें डिफाइन कर चुकी हूँ, तो अब मैं उससे सिर्फ आगे ही बात करूँगी। तो कोई भी स्टूडेंट ये ना सोचे कि मैम तो डायरेक्ट पढ़ा रही हैं, इसके बारे में तो कुछ नहीं बताया। तो आप जब तक पिछले वाली वीडियोस नहीं देखेंगे तो आपको समझ नहीं आएगा। और जो कंटिन्यू सारे लेक्चर्स देख रहे हैं उनको सब चीज़ें पता है कि प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टीन्यूस कहाँ से आया है, प्रेजेंट परफेक्ट कैसे आया है, ठीक है, किसको परफेक्ट बोलते हैं, किसको परफेक्ट कॉन्टीन्यूस बोलते हैं। क्लियर सभी को? ठीक है। तो प्रेजेंट परफेक्ट का स्ट्रक्चर बेटा मैं आपको बता चुकी हूँ, एक बार इसके basic की बात कर लेते हैं, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टीन्यूस की बात कर लेते हैं। थोड़ी सी बात मैं बता देती हूँ। परफेक्ट कॉन्टीन्यूस कैसे निकाला था हमने? परफेक्ट मतलब काम पूरा हो चुका है और कॉन्टीन्यूस मतलब चल रहा है। तो कुछ काम तो पूरा हो गया है और कुछ काम अभी भी चल रहा है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? परफेक्ट कॉन्टीन्यूस। पूरी डिटेल जानने के लिए आपको पीछे की वीडियोस देखनी पड़ेंगी। ओके, तो हम इसके basic स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो basic स्ट्रक्चर क्या होता है आपके पास? सब्जेक्ट प्लस में हैज़ बीन या फिर हैव बीन। ओके, वो डिपेंड करता है आपके सब्जेक्ट के ऊपर। सिंगुलर होगा तो हैज़ बीन और प्लूरल सब्जेक्ट होगा आपके पास तो हैव बीन। इसके बाद क्या होता है आपके पास? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस में आईएनजी, एंड इसके बाद होता है जो आपका मेन पार्ट है फॉर सिंस प्लस में टाइम, फॉर सिंस प्लस में टाइम। ओके, तो ये आपका किसका स्ट्रक्चर होता है? प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस का स्ट्रक्चर होता है। तो इस प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में हम क्या कहते हैं कि पीछे से कोई काम, पास से कोई काम शुरू हुआ, वो कुछ काम तो कंप्लीट हो गया लेकिन कुछ अभी भी चल रहा है, तो उसको हम क्या बोल देते हैं, परफेक्ट कॉन्टिन्यूस बोल देते हैं। तो ये जानने से पहले हमें कि सेंटेंस कैसे लिखेंगे उसके लिए हमें किसको जानना पड़ेगा, फोर और सिंस को जानना पड़ेगा। किसको जानना पड़ेगा, फोर और सिंस को जानना पड़ेगा। तो देखिए सबसे पहले जो फोर और सिंस है आपका, जो फोर और सिंस है, जो आपका फोर है, ये आपका प्रीपोजिशन की तरह भी काम कर सकता है, ठीक है, और ये सेंटेंस में कंजंक्शन का काम भी कर सकता है। सेंटेंस में पहले मैं आपको Use of for ही बता देती हूँ, अभी एक बार आप सिंस को छोड़ दीजिए। किसकी बात कर लेते हैं पहले, फोर की बात कर लेते हैं, फोर की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो फोर जो है आपका वर्ड, फोर वर्ड जो है आपका, वो प्रीपोजिशन भी हो सकता है और कंजंक्शन का भी काम कर सकता है सेंटेंस के अंदर। देखिए अब प्रीपोजिशन का काम कब करता है ये, जब इसके बाद क्या गिवन हो आपके पास, टाइम गिवन हो। तो जब टाइम गिवन होता है आपके पास, ये टाइम को शो करता है, ठीक है, इसके बाद आपके पास टाइम गिवन है, तो ये सेंटेंस में किसका काम करेगा, प्रीपोजिशन का काम करेगा। और हम टॉपिक क्या पढ़ रहे हैं स्टूडेंट्स, टेंस पढ़ रहे हैं। तो टेंस किससे रिलेटेड है, टाइम से रिलेटेड है। तो अभी हम ये नहीं जानेंगे कि ये कंजंक्शन का काम कैसे करता है, क्योंकि जब हम कंजंक्शन का टॉपिक करेंगे तब फोर का यूज़ कंजंक्शन में जानेंगे। अभी हम सिर्फ फोर का यूज़ एज अ प्रीपोजिशन ही पढ़ेंगे, क्योंकि हम फिलहाल टॉपिक क्या कर रहे हैं, टेंस का टॉपिक कर रहे हैं। यहाँ तक बात क्लियर है सभी को? ग्रेट। तो नोट डाउन कर लेना साथ साथ, देन आगे यूज़ की बात करते हैं, फोर के यूज़ की बात करते हैं, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लिया, आगे बात करते हैं। तो मैंने आपको बोला आज मैं आपको बताने जा रही हूँ इस लेक्चर में Use of for. ध्यान से समझना बेटा, आपके ये हर जगह काम आएगा, ठीक है। और आई गारंटी यू जितनी चीज़ें मैं आपको आज बताने जा रही हूँ आपने नहीं पढ़ी होंगी, ठीक है। फोर के बारे में जितनी चीज़ें मैं बताने जा रही हूँ आपने नहीं पढ़ी होंगी। चलिए तो हम यूज़ जानते हैं किसका, फोर का। अब हमने देखा कि फोर के बाद हमें क्या गिवन होता है, टाइम गिवन होता है। अब टाइम के लिए भी मैं आपको पहले भी डिफाइन कर चुकी हूँ, एक बार दोबारा भी बता देती हूँ। टाइम जो है वो आपका दो टाइप का हो जाता है, that is duration of time, duration of time and point of time.
Duration of time and point of time, ये दोनों चीज़ें भी मैं आपको बहुत डिटेल में पहले के लेक्चर्स में बता चुकी हूँ, तो मैं दोबारा यहाँ पे इनको एक्सप्लेन नहीं करूँगी। ओके, तो अब हम बात करते हैं कि फोर के बाद किस टाइप का टाइम आएगा। तो बेटा फोर के बाद हमेशा ही आपको ड्यूरेशन ऑफ टाइम मिलता है, दैट इज़ इसको आप पीरियड ऑफ टाइम भी बोल सकते हैं। फोर के बाद आपको कैसा टाइम मिलता है? Duration of time, point of time नहीं मिलता है। ड्यूरेशन का मतलब क्या है? पीरियड, एक टाइप का पीरियड की इतने समय से, ठीक है। ओके, चलिए देखते हैं कैसे। तो जो फोर है वो किसको डिनोट करता है? ड्यूरेशन ऑफ टाइम को डिनोट करता है। अब बात आती है कि जो भी हमारा ड्यूरेशन ऑफ टाइम है उसका पर्पज़ क्या है, ठीक है, उसका पर्पज़ क्या है, मतलब उसका उद्देश्य क्या है कि वो हमें क्या शो करना चाहता है। जो ड्यूरेशन ऑफ टाइम हमें गिवन है वो क्या शो करना चाहता है। तो बेटा ये हमें दो चीज, दो पर्पज़ हो सकते हैं इसके। इस ड्यूरेशन ऑफ टाइम के हमारे पास दो पर्पज़ हो सकते हैं, और वो कौन से पर्पज़ हो सकते हैं? एक तो हो सकता है कि ये सिर्फ हमें क्या प्रोवाइड करे, इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करे, इंफॉर्मेशन पर्पज़। एक पर्पज़ क्या हो सकता है आपके पास? इंफॉर्मेशन पर्पज़। और एक पर्पज़ क्या हो सकता है? Action purpose. दैट मीन्स कि जो ड्यूरेशन ऑफ टाइम आपको गिवन है उससे सिर्फ आपको इन्फॉर्मेशन भी मिल सकती है, वो सिर्फ हमें इन्फॉर्मेशन भी दे सकता है, ठीक है, और हमें क्या दे सकता है, एक्शन के बारे में भी बता सकता है कि सेंटेंस में क्या एक्शन हुआ है, ठीक है। तो ड्यूरेशन ऑफ टाइम दोनों ही चीज़ें हमें प्रोवाइड कर सकता है, इंफॉर्मेशन पर्पस भी और एक्शन पर्पस भी। क्लियर है यहाँ तक सभी को? वेरी नाइस। चलिए तो पहले हम बात करते हैं इंफॉर्मेशन पर्पस की। किसकी बात करते हैं सबसे पहले? इंफॉर्मेशन पर्पस की। यहाँ तक नोट डाउन कीजिए, देन आगे बात करते हैं। चलिए तो अगर मैं बात करूं कि जो ड्यूरेशन ऑफ टाइम है वो इंफॉर्मेशन पर्पस हमें कैसे देगा, देखिए अगर मैं बोलूं, किसकी बात कर रहे हैं हम लोग? इंफॉर्मेशन पर्पस की, कि हमें इन फोर जो है, जो टाइम इसके बाद गिवन है, ये हमें इंफॉर्मेशन भी देता है। तो देखिए कैसे, अगर मैं बोलूं कि I study, I study for three hours, I study for three hours, मैं कितने घंटे के लिए पढ़ती हूँ? तीन घंटे के लिए पढ़ती हूँ। कितने घंटे के लिए पढ़ती हूँ? तीन घंटे के लिए पढ़ती हूँ। अब ध्यान दीजिए, मैंने क्या कहा कि मैं तीन घंटे के लिए पढ़ती हूँ, दैट मीन्स कि मैं रूटीन बता रही हूँ या है, अ, मतलब मैं क्या शो करना चाहती हूँ आपको, सिर्फ इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ कि भाई मैं पढ़ती हूँ कितने घंटे के लिए, तीन घंटे के लिए। अब देखो यहाँ पे जो फोर का जो आपके पास मीनिंग निकल के आ रहा है वो क्या निकल के आ रहा है, के लिए। मैं तीन घंटे के लिए पढ़ती हूँ। और आपने टेंस कौन सा लगाया? सिर्फ इंफॉर्मेशन पर्पस है, सिर्फ इंफॉर्मेशन दे रहे हैं आप, तो आपने क्या यूज़ किया? Present indefinite tense. Present indefinite tense, क्योंकि जो इनडेफिनेट टेंस होता है हमारा वो सिर्फ हमें क्या प्रोवाइड करता है? इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। तो आज से आपको एक चीज़ ये पता लग गई, ये रट्टा नहीं मारेंगे कि फोर सिंस, फोर सिंस हमेशा ही प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टीन्यूस या पास्ट परफेक्ट कॉन्टीन्यूस में यूज़ होता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। अभी अभी आपने देखा कि जो फोर है वो किस टेंस में भी यूज़ हो सकता है, इनडेफिनेट टेंस में भी यूज़ हो सकता है, प्रेजेंट इनडेफिनेट में, जो कि हमें क्या बताता है, इन्फॉर्मेशन बताता है, इन्फॉर्मेशन देता है, ठीक है। तो देखो जब भी आपका इनडेफिनेट टेंस में यूज़ होगा ना, जब भी आपका इनडेफिनेट टेंस में क्या यूज़ होगा, फोर यूज़ होगा, तो ये मीनिंग बेटा हमेशा ही इसका मीनिंग आपके पास के लिए निकल के आएगा। जब भी ये प्रेजेंट इनडेफिनेट में आप इसको यूज़ करेंगे तो इसका मीनिंग आप हमेशा ही क्या निकालेंगे, के लिए, कि मैं इतने घंटे के लिए ये काम करता हूँ, ठीक है, मैं इतने घंटे के लिए टीवी देखता हूँ, मैं इतने घंटे के लिए पढ़ता हूँ, मैं इतने घंटे के लिए सोता हूँ, ठीक है। समझ में आया सभी को? तो मीनिंग आपके पास हमेशा ही क्या निकल के आएगा, के लिए। अब इसी को अब देखो दूसरी एक बात और समझो, अब मैंने क्या कहा कि मैं तीन घंटे के लिए पढ़ता हूँ, इसका मतलब कि मैं चौथा घंटा नहीं होने देता, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि जब मीनिंग आपके पास के लिए आएगा और आप टेंस कौन सा यूज़ कर रहे हैं, इनडेफिनेट टेंस। ध्यान देना, मैं बार बार प्रेजेंट या प्रेजेंट इनडेफिनेट टेंस नहीं बोल रही हूँ, मैं खाली क्या बोल रही हूँ, इनडेफिनेट टेंस। इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे पास्ट इनडेफिनेट टेंस भी आ सकता है। कैसे आएगा, एग्जाम्पल करेंगे तब बताऊंगी, तो ध्यान दो बेटा। अगर मैं आपको बो-, अ, क्या बोल रही थी कि अगर ये इनडेफिनेट टेंस हम यूज़ कर रहे हैं और तो इसका मीनिंग हमेशा ही हमारे पास क्या आएगा, के लिए। दूसरी बात मैंने बोली कि आगे जो भी आपको ड्यूरेशन गिवन है टाइम की, इसका मतलब क्या है कि ड्यूरेशन भी एंड हो जाएगी, ड्यूरेशन भी ख़त्म हो जाएगी और आपका जो एक्शन है वो भी ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। ड्यूरेशन भी ख़त्म हो जाएगी और एक्शन भी ख़त्म हो जाएगा। स्टडी एक्शन है ना पढ़ना, ठीक है। तो आपने ड्यूरेशन भी ख़त्म हो जाएगी और एक्शन भी ख़त्म हो जाएगा का मतलब क्या है कि तीन घंटे होते ही आप फोर्थ आवर पे नहीं जाएंगे, फोर्थ आवर पे नहीं जाएंगे, दैट मीन्स कि एक्शन ख़त्म हो गया। लेकिन प्रेजेंट परफेक्ट, परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में हम क्या कहते हैं कि एक्शन लगातार चल रहा है, ठीक है, कुछ पूरा हो गया और कुछ अभी भी चल रहा है। लेकिन जब आप बात करेंगे फोर का मीनिंग के लिए निकल के आ रहा है और आप टेंस क्या यूज़ कर रहे हैं, टेंस ऑब्वियसली आप इनडेफिनेट टेंस यूज़ करेंगे क्योंकि मीनिंग क्या है, के लिए। इसका मतलब क्या है कि जो टाइम आपको गिवन है वो ड्यूरेशन भी ख़त्म हो जाएगी और जो एक्शन आपको गिवन है वो एक्शन भी ख़त्म हो जाएगा, तो आप फोर्थ आवर पे नहीं जाएंगे स्टडी करने के लिए।
समझ में आया सभी को? क्लियर है? तो आपने यहाँ से देखा कि आप जो फोर है वो आप इनडेफिनेट टेंस में भी यूज़ कर सकते हैं, और ये हमने एग्जाम्पल देखा प्रेजेंट इनडेफिनेट टेंस का। समझ में आया सभी को यहाँ तक? वेरी नाइस। अब इसी सेंटेंस को अगर मैं लिख दूँ, इसी सेंटेंस को अगर मैं लिख दूँ, चलो ये बाद में करेंगे हम, जो मैं सेंटेंस लिख रही हूँ इससे आगे आपको बता देती हूँ। तो इन्फॉर्मेशन आपको समझ में आया कैसे बताएंगे हम लोग? वेरी नाइस, नोट डाउन कीजिए, फिर आगे बात करते हैं। चलिए अब देखिए एक्शन पर्पस। एक्शन पर्पस, ये तो बात हो गई इन्फॉर्मेशन पर्पस की कि हमें जब सिर्फ इन्फॉर्मेशन देनी हो तो उसका मीनिंग हमारे पास क्या निकल के आएगा, के लिए। अब बात करते हैं एक्शन पर्पस की कि कोई कार्य हो रहा है कितने समय से, ठीक है, कितने समय से कोई काम हो रहा है। तो मान लो जो मैंने अभी सेंटेंस लिखा था इसी को मैं अगर लिख दूं कि I have been, I have been studying for three hours, I have been studying for three hours. तो अब देखो मीनिंग क्या निकल के आएगा आपके पास, से मैं तीन घंटे से पढ़ रहा हूँ, मैं तीन घंटे से पढ़ रहा हूँ। जो हिंदी में लिखना चाहे वो हिंदी में भी लिख सकता है मीनिंग, ठीक है, कि मैं तीन घंटे से पढ़ रहा हूँ। अब तीन घंटे से पढ़ रहा हूँ मतलब कि तीन घंटे तो हो चुके हैं मुझे पढ़ते हुए और फोर्थ आवर अब चल रहा है। दैट मीन्स कि थ्री आवर्स में कुछ काम तो कंप्लीट हो गया है, परफेक्ट, ठीक है। तीन घंटे में हमने कुछ तो पढ़ लिया होगा, वेरी नाइस। तो जो जितना पढ़ लिया या जितना काम पूरा हो गया उसके लिए हमने क्या लगाया, परफेक्ट। और कह रहे हैं कि तीन घंटे से पढ़ रहा हूँ, दैट मीन्स अभी भी काम चल रहा है, है ना, अभी भी पढ़ाई चल रही है। तो तीन घंटे में मैंने कुछ तो पढ़ लिया, वो तो क्या बन गया, परफेक्ट। और कुछ अभी भी चल रहा है उसको हमने क्या बोल दिया, कंटिन्यू, दैट इज कॉन्टिन्यूस, ठीक है, कि काम कंटिन्यू में है। तो इसीलिए हमने यहाँ पे क्या लगाया है, अगर आप ध्यान देंगे तो ये तो आपका क्या बन गया, परफेक्ट, ठीक है, और ये क्या है आपका, कॉन्टिन्यूस, परफेक्ट, और ये क्या है आपका, कॉन्टिन्यूस, क्योंकि परफेक्ट यही होता है ना, हैज़ हैव प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो हैव है हमारे पास, वर्ब की थर्ड फॉर्म भी है तो परफेक्ट बन गया, और आईएनजी है तो कॉन्टिन्यूस बन गया, ठीक है। तो आपने यहाँ भी देखा कि फोर है, यहाँ पे मीनिंग आपके पास क्या निकल के आया, से। कोई डाउट यहाँ तक क्लियर है सभी को? वेरी नाइस। तो ये बात तो थी बेटा जब आपके पास कैसी वर्ब आ रही थी, एक्शन वर्ब आ रही थी। कैसी वर्ब आ रही थी, एक्शन वर्ब आ रही थी। अब देखिए पहले हम बात एक्शन पर्पस की कर रहे हैं, एक्शन बता दिया इसने, ठीक है। पहले हम बात एक्शन वर्ब्स की ही कर लेते हैं।
पहले हम बात किसकी कर लेते हैं? एक्शन वर्ब्स की ही कर लेते हैं, ठीक है। तो अब देखिए मैं इसको रब कर रही हूँ, एक बार दोबारा से सारे एग्जाम्पल्स लिख रही हूँ ताकि आपको चीज़ें बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी। ओके, चलिए देखिए, मैंने आपको पहला एग्जाम्पल क्या दिया था? I study for three hours, I study for three hours, बिल्कुल सही बात है। मीनिंग आपके पास क्या निकल के आया है यहाँ पे? फोर का के लिए, मैं तीन घंटे के लिए पढ़ता हूँ। नेक्स्ट हमने लिखा कि I have been studying, I have been studying for three hours, बिल्कुल सही बात है। अब हमने क्या लगा दिया? परफेक्ट कॉन्टिन्यूस, क्योंकि तीन घंटे में कुछ काम हमारा पूरा हो चुका है और कुछ अभी भी चल रहा है। ओके, क्या अब मुझे एक चीज़ बताइए, क्या मैं इसको ये लिख सकती हूँ? I have studied, I have studied for three hours, I have studied for three hours. क्या ये सेंटेंस सही है या गलत है? ओके, बुक्स में हम यही पढ़ते आ रहे हैं, अब तक टीचर्स ने भी हमें यही पढ़ाया है कि जैसे ही आपको फोर प्लस में टाइम दिखे तो उसमें टेंस कौन सा लगाएंगे आप? परफेक्ट कॉन्टिन्यूस लगाएंगे। वो हम चेक कर लेंगे कि प्रेजेंट की बात हो रही है या पास्ट की बात हो रही है। पर बेटा आज एक नई चीज़ सीख लीजिए कि ये सेंटेंस जो है बिल्कुल सही है, ये सेंटेंस जो है वो बिल्कुल सही है। कैसे है देखिए, अब हमारे पास क्या आ रहा है? फोर थ्री आवर्स। अब दो चीज़ें कहता है ये, ये दो चीज़ें कहता है कि एक तो हमारा काम जो है वो परफेक्ट हो जाना चाहिए, मतलब कुछ काम पूरा हो जाना चाहिए, और कुछ काम क्या होना चाहिए, कंटिन्यू में होना चाहिए, ठीक है, कंटिन्यू में होना चाहिए। तो अब हम चेक करेंगे कि हमारे पास क्या-क्या चीज़ें हैं सेंटेंस के अंदर। तो अगर पहले हम बात करते हैं परफेक्ट की, परफेक्ट हमारे पास सेंटेंस में है या नहीं। तो अगर हम परफेक्ट चेक करेंगे तो हमारे पास हैव प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म आ रही है, हैव प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म आ रही है, ठीक है, बिल्कुल सही बात है कि भाई परफेक्ट है हमारे पास। अब बात करते हैं कॉन्टिन्यूस की। अब कॉन्टिन्यूस चेक कीजिए सेंटेंस में हमारे पास है या नहीं। अब कॉन्टिन्यूस के लिए हमें क्या चाहिए थी? आईएनजी चाहिए थी। कॉन्टिन्यूस के लिए हमें आईएनजी चाहिए था, लेकिन आईएनजी तो हमारे पास सेंटेंस में नहीं है। लेकिन मुझे एक बात बताइए, अगर हम इसका मीनिंग निकालेंगे, इस सेंटेंस का अगर मीनिंग निकालेंगे तो सेंटेंस का मीनिंग क्या कहना चाह रहा है? यही तो कहना चाह रहे हैं ना जो हमने ऊपर कहा कि मैं तीन घंटे से पढ़ रहा हूँ, मैं तीन घंटे से पढ़ रहा हूँ, यही कहना चाह रहे हैं। और यही कहना चाह रहे हैं तो आपके पास कंटिन्यू लिखा हुआ तो नहीं है, लेकिन आपके पास सेंस तो आ रही है ना कंटिन्यू की कि मैं तीन घंटे से पढ़ रहा हूँ। बेशक हमने आईएनजी नहीं लिखा सेंटेंस में, लेकिन फिर भी हमारे पास कंटिन्यू की सेंस जो है वो आ रही है और कॉन्टिन्यूअस की सेंस आ रही है तो हम सेंटेंस को प्रेजेंट परफेक्ट में भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो आपने यहाँ से एक चीज़ और जान ली कि जो फोर है प्लस में ड्यूरेशन ऑफ टाइम है वो उसको आप प्रेजेंट परफेक्ट में भी लिख सकते हैं। ओके, यहाँ पे तो आपके पास कॉन्टिन्यूअस जो था वो रिटर्न में था, कॉन्टिन्यूअस रिटर्न में था, आपको लिख के दिया है, उसने लिख के दिया है आईएनजी, लेकिन नीचे वाले सेंटेंस में उसने आपको लिख के नहीं दिया है, लेकिन सेंस तो वही आ रही है ना कंटिन्यू की, और सेंस हमारे पास आ रही है तो हम इसको प्रेजेंट परफेक्ट में भी ये सेंटेंस बिल्कुल सही है, प्रेजेंट परफेक्ट में भी लिख सकते हैं। हमारे पास रिटर्न में नहीं है सेंटेंस के अंदर, लेकिन सेंस वही आ रही है हमारे पास, सेंस कंटिन्यू की ही आ रही है। क्लियर हुआ सभी को, समझ में आया? थोड़ी सी हजम करने में दिक्कत होगी इस चीज़ को, क्योंकि हमने आज तक ये चीज़ पढ़ी ही नहीं है, क्योंकि हमने आज तक ये चीज़ पढ़ी ही नहीं है। एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके दोनों सेंटेंसेस सही हैं। एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से मैं दोबारा बोल रही हूँ, एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके दोनों सेंटेंसेस सही हैं। जो हाई लेवल के एग्ज़ाम्स प्रिपेयर कर रहे हैं वहाँ पे उसमें आपको वो डी ऑप्शन नो एरर भी दे सकता है, तो इसमें आप ये एरर नहीं निकालेंगे, अगर ये एरर निकाल देंगे तो आपका सेंटेंस जो है वो गलत हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है सभी को यहाँ तक? वेरी नाइस, नोट डाउन कीजिए, देन बात आगे करते हैं। क्लियर? चलिए अब देखिए, अगर मैं आपको बोलूं, इसी सेंटेंस को लिखते हैं, अगर मैं आपको बोलूं I am studying, I am studying for three hours, एक ही सेंटेंस को मैंने आपको अलग-अलग टेंस में लिख के दिया है, ठीक है, और उसको मैंने आपको बताया है कि कौन सा सेंटेंस आपके पास सही है और कौन सा नहीं है। तो अब देखिए, अगर मैं कह रही हूँ I am studying for three hours, इसका मतलब क्या है कि मैं चीज़ कंटिन्यू में दिखाना चाहती हूँ, कंटिन्यू में दिखाना चाहती हूँ ना, और कंटिन्यू में दिखाना चाहती हूँ तो इसका मीनिंग के लिए तो है नहीं, इसका मीनिंग के लिए तो है नहीं, तो इसके लिए हमें दोबारा से वही चीज़ें चाहिए। एक तो हमारा परफेक्ट होना चाहिए और एक कुछ काम लगातार चलना चाहिए, कंटिन्यूस होना चाहिए। अब देखिए, अब चेक कीजिए कि कॉन्टिन्यूस, कॉन्टिन्यूस तो है भाई हमारे पास, ये रहा I N G, I N G हमारे पास है, लेकिन अब चेक कीजिए कि आपके पास परफेक्ट है, परफेक्ट तो नहीं है, क्योंकि परफेक्ट के लिए तो हमें हैज़ हैव प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए थी, लेकिन परफेक्ट तो हमारे पास है नहीं। तो ध्यान रखेंगे कि प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस, सिर्फ प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस, ठीक है, उसमें हम फोर प्लस में ड्यूरेशन ऑफ टाइम को यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है। तो अभी तक आपने क्या सीखा कि आप फोर का यूज़ किसमें कर सकते हैं, प्रेजेंट इनडेफिनिट में कर सकते हैं। वेरी गुड। इसका मीनिंग आपको हमेशा ही क्या देगा, जी के लिए देगा, ठीक है। तो प्रेजेंट इनडेफिनिट में आप यूज़ कर सकते हैं। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में बेटा क्या यूज़ हो सकता है, नहीं हो सकता, जो कि हमने अभी इस सेंटेंस में ऊपर सीखा, ठीक है। तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में हम फोर प्लस में ड्यूरेशन यूज़ नहीं करते। समझ में आया? ठीक है। ऐसे ही अगर मैं आपको बोलूँ क्या प्रेजेंट परफेक्ट में यूज़ हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। प्रेजेंट परफेक्ट में आपके पास प्रेजेंट परफेक्ट परफेक्ट होता है, लेकिन कॉन्टिन्यूस की सिर्फ सेंस होती है, और कॉन्टिन्यूस की सिर्फ सेंस होती है तो भी हम इसको लिख सकते हैं फोर प्लस में ड्यूरेशन ऑफ टाइम। और present perfect continuous, present perfect continuous, इसमें हमारे पास दोनों ही चीज़ें होती हैं, परफेक्ट भी होता है हमारे पास और कॉन्टीन्यूस में भी हमारा काम होता है, तो उसमें तो हम यूज़ करते ही हैं फोर प्लस में ड्यूरेशन ऑफ टाइम। तो सिर्फ प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस में आप यूज़ नहीं करेंगे, प्रेजेंट इनडेफिनिट में भी आ सकता है, प्रेजेंट परफेक्ट में भी आ सकता है और प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टीन्यूस में भी आ सकता है, ठीक है। समझ में आया सभी को? क्लियर है? ओके, चलिए मैं और एग्जांपल्स कराती हूँ आपको, उससे और चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। रब कर दूँ यहाँ तक? वेरी नाइस। चलिए आगे देखते हैं, मैं और सेंटेंसेस लिखती हूँ आपके पास। चलिए और सेंटेंसेस लिखेंगे, और सेंटेंसेस देखिए क्या होगा। लिखिए, I have, I have, I have worked in this company, I have worked in this company. सिर्फ हमें प्रेजेंट परफेक्ट लिखा है कि भाई मैं इस काम कंपनी में काम कर चुका हूँ, ठीक है। तो प्रेजेंट परफेक्ट में हमने सेंटेंस लिखा है कि मैं इस कंपनी में काम कर चुका हूँ। वेरी नाइस, बिल्कुल सही सेंटेंस है हमारा। अब मैं अगर लिखूँ कि I have been, I have been working, I have been working in this company, in this company for two years. I have been working in this company for two years. For duration of time given है हमें, हम चेक करेंगे। अब हमारे पास हैव बीन वर्किंग आ रहा है तो परफेक्ट भी होना चाहिए और कॉन्टीन्यूस भी। तो परफेक्ट हमारे पास है, कॉन्टीन्यूस भी हमारे पास है, तो सेंटेंस बिल्कुल सही है कि दो साल हो गए मुझे इस कंपनी में काम करते हुए, तो दो साल तो उसे हो चुके हैं और तीसरा साल भी अभी चल रहा है, ठीक है। तो सेंटेंस जो है ऊपर वाला बिल्कुल सही है, सेकंड भी सही है। क्या मैं इस सेंटेंस को ये लिख सकती हूँ, I have worked, I have worked in this company, for two years, for two years, ठीक है। अब हमारे पास दो चीज़ें होनी चाहिए, परफेक्ट भी होना चाहिए और कॉन्टीन्यूस भी होना चाहिए, परफेक्ट भी होना चाहिए और कॉन्टीन्यूस भी होना चाहिए। चलो चेक करते हैं। तो परफेक्ट तो हमारे पास है, हैव प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म। क्या कॉन्टीन्यूस हमारे पास सेंटेंस में है? नहीं है। लेकिन क्या कॉन्टीन्यूस की सेंस आ रही है कि हाँ भाई दो साल से मैं यहाँ काम कर रहा हूँ, तो हमारे पास कॉन्टीन्यूस रिटर्न में नहीं है लेकिन सेंस आ रही है। ऊपर वाले में आपको जो कॉन्टीन्यूस है वो रिटर्न है, गिवन है, उसने लिख के दिया है आपको कि भाई कॉन्टीन्यूस में है, ठीक है। नीचे वाले में सिर्फ आपके पास सेंस आ रही है, तो सेंटेंस ये भी बिल्कुल सही है कि I have worked in this company for two years. Meaning दोनों ही सेम दे रहे हैं, एक में आपको लिख के दिया है और एक में आपको सिर्फ सेंस दे रहा है, तो सेंटेंस दोनों ही सही हैं। दूसरी बात, इसने यहाँ पे आपको लिख के क्यों दिया है? क्योंकि ये किस पे फोकस, फोकस करना चाहता है? एक्शन पे। फोकस ऑन एक्शन, फोकस आपका किस पे है? एक्शन पे। वो एक्शन पे फोकस डालना चाहता है कि I have been working in this company for two years, ठीक है। लेकिन नीचे वाले में जो सेकंड सेंटेंस था, ये वाला सेंटेंस जो हमने लिखा है, इसमें ये फोकस किस पे देना चाहता है? टाइम पे। किस पे फोकस करना चाहता है? टाइम पे फोकस करना चाहता है। इसलिए उसने यहाँ पे आपको रिटर्न में ना दे के एक्शन को सिर्फ परफेक्ट में दे दिया, लेकिन सेंस हमारे पास कंटिन्यू की है। तो जब वो वर्क पे फोकस करना, एक्शन पे फोकस करना चाहता होगा, तब तो वो आईएनजी में आपको कंटिन्यू में लिख के देगा, रिटर्न में देगा। लेकिन जब वो टाइम पे, कि आप ज़्यादा ध्यान किस पे दें, टाइम पे दें कि मुझे कितने साल हो गए हैं यहाँ पे काम करते हुए, तो जब उस टाइम पे वो आपको चीज़ें किस में लिख के देगा, present, present perfect, present perfect की बात कर रहे हैं तो प्रेजेंट परफेक्ट में लिख के देगा। तो जब आपके पास सिर्फ सेंस आ रही हो कॉन्टीन्यूस की, इसका मतलब फोकस किस पे है, टाइम पे है। और जब उसको उसने आपको कॉन्टीन्यूस रिटर्न में लिख के दिया है कॉन्टीन्यूस फॉर्म, इसका मतलब कि फोकस किस पे है, एक्शन पे। जो भी एक्शन वर्ब आपको गिवन है उसका फोकस उस वर्ब के ऊपर है। क्लियर है चीज़ें यहाँ तक? वेरी नाइस। चलिए नोट डाउन कीजिए, देन बात आगे करते हैं। चलिए तो अब बात करते हैं इसके बाद इसी में नेक्स्ट स्टेप बना लेना, नेक्स्ट पॉइंट बना लेना। ये तो हमने कैसी वर्ब्स पढ़ी, एक्शन वर्ब्स पढ़ी। कैसी वर्ब्स पढ़ी, एक्शन वर्ब्स पढ़ी। अब बात करते हैं नॉन एक्शन वर्ब्स की। नॉन एक्शन वर्ब्स की मतलब क्या है, स्टेटिव वर्ब्स, मतलब कि जो हमें कोई भी एक्शन शो नहीं करती, सिर्फ स्टेट शो करती हैं, ठीक है, सिर्फ स्टेट शो करती हैं। देखिए बेटा कैसे, अगर मैं बोलूँ कि I know him, मैं उसे जानती हूँ, बिल्कुल सही बात है। I know him, मैं उसे जानती हूँ। ओके, कभी भी हम ये नहीं लिखते कि I am knowing him, मैं उसे जान रही हूँ। हम सीधा बोलते हैं कि या तो मैं उसे जानती हूँ या मैं उसे नहीं जानती, है ना। तो इसका मतलब क्या है कि ये एक्शन वर्ब है नहीं, क्योंकि जानना तो सिर्फ एक अवस्था है, एक स्टेट है। और जब सिर्फ अवस्था है या मैं बोलूँ स्टेट है, तो अगर सिर्फ स्टेट है तो उसको आप कॉन्टीन्यूस में लिख नहीं सकते, क्योंकि कॉन्टीन्यूस में तो एक्शन आता है, है ना। कॉन्टीन्यूस में तो सिर्फ एक्शन आता है, स्टेट को तो आप कॉन्टिन्यू में लिख नहीं सकते। क्लियर हुई चीज़? ठीक है, वेरी नाइस। तो अगर मैं बोल, अब देखिए बेटा, बात नॉन एक्शन वर्ब की कर रहे हैं। अगर मैं बोलूँ कि I know him, I know him for two years, I know him for two years. अब बताइए, अब मैंने किसमें लिखा है इसको? प्रेजेंट इनडेफिनेट में लिखा है। अब प्रेजेंट इनडेफिनेट में लिखा है तो इसका मीनिंग आपके पास क्या निकल के आएगा? के लिए। तो अब मुझे बताइए, मैं उसे दो साल के लिए जानता हूँ, मैं उसे दो साल के लिए जानता हूँ, क्या कोई मीनिंग आपके पास निकल के आ रहा है? क्या दो साल बाद आप उसे जानना बंद कर देंगे, या आप भूल जाएंगे कि ओहो मैं सिर्फ दो साल के लिए उसको जानता था, अब मैं उसे नहीं जानता? भाई ऐसे नहीं होता ना कि अगर किसी के बारे में हम कुछ जानते हैं तो वो हम जानते हैं, ठीक है, है ना। या तो हम यहाँ ये बोलेंगे कि मैं उसे दो साल से जानता हूँ, भाई मैं उसे दो साल पहले मिला था तो मैं उसे दो साल से जानता हूँ। ये तो बिल्कुल पागलपन है कि I know him for two years, मैं उसे दो साल के लिए जानता हूँ, तो चीज़ हो गई गलत। तो यहाँ से नॉन एक्शन वर्ब्स के लिए लिख लीजिए कि इसको आप इनडेफिनेट टेंस में नहीं लिख सकते। नॉन एक्शन वर्ब्स को फोर के लिए बता रही हूँ बेटा, मैं आपको फोर के लिए बता रही हूँ। ऐसे तो हमने इनडेफिनेट टेंस में लिखा ही है, किसके लिए बात हो रही है ये सारी, ये जितनी भी सारी बातें बता रही हूँ मैं आपको, ये फोर के लिए यूज़ हो रही हैं, फोर का यूज़ बता रही हूँ मैं आपको, ठीक है ना। तो फोर आप जब नॉन एक्शन वर्ब हो आपके पास, नॉन एक्शन वर्ब हो तो आप इनडेफिनेट टेंस में फोर को यूज़ नहीं कर सकते। लेकिन जब आपके पास एक्शन वर्ब था तो आपने बोल दिया था मैं दो घंटे के लिए पढ़ता हूँ, मैं चार घंटे के लिए सोता हूँ, है ना। तो जब आपके पास एक्शन वर्ब होंगी तो उनको आप प्रेजेंट इंडेफिनेट में फोर के साथ लिख सकते हैं, लेकिन नॉन एक्शन वर्ब में फोर यूज़ नहीं हो सकता किसमें, इनडेफिनेट टेंस के अंदर, क्योंकि सेंस ही नहीं निकलेगी, रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं है। सेंस निकालो, मीनिंग निकालो सेंटेंस का। क्या आपके पास कोई मीनिंग निकल के आ रहा है? नहीं निकल के आ रहा, और नहीं निकल के आ रहा तो भाई सेंटेंस बिल्कुल गलत है कि मैं उसे दो साल के लिए जानता हूँ, नो। अब अगर मैं लिखूँ कि आई, ये मैंने आपको बता ही दिया, अगर मैं इसको भी लिखूँ I am knowing him, I am knowing him for two years, for two years, ठीक है। अब फॉर टू इयर्स हैं तो आपको दो चीज़ें चाहिए, फिर से परफेक्ट चाहिए और कॉन्टीन्यूस चाहिए, परफेक्ट चाहिए और कॉन्टीन्यूस चाहिए, ठीक है। तो परफेक्ट हमारे पास नहीं है, परफेक्ट के लिए आपको पास हैज़ हैव प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए, वो नहीं है आपके पास। बात करें कॉन्टीन्यूस की तो कैसी वर्ब है, नॉन एक्शन वर्ब है, गिवन तो है आईएनजी लेकिन ये आईएनजी में आ नहीं सकती, आईएनजी गिवन तो है लेकिन ये आ नहीं सकती क्योंकि नॉन एक्शन वर्ब है। तो ना तो हमारे पर, पास परफेक्ट है और ना हमारे पास कॉन्टीन्यूस है। तो फॉर का यूज़ आप नॉन एक्शन वर्ब्स के साथ कॉन्टीन्यूस में भी यूज़ नहीं कर सकते, प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस में। और ये हमने एक्शन वर्ब्स के साथ भी देखा था क्योंकि वहाँ पे हमारे पास परफेक्ट नहीं होता। क्लियर है सभी को, समझ में आ रहा है? नोट डाउन कीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, देन बात आगे करेंगे। समझ में आया सभी को? ग्रेट। चलिए रब कर रही हूँ मैं। इसके बाद बात करते हैं तो हमने देखा ना तो इनडेफिनेट टेंस में आ सकता है नॉन एक्शन वर्ब वर्ब्स के साथ और ना ही ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस के साथ आ सकता है फॉर। अब मैं लिखती हूँ इसी सेंटेंस को, I have been, I have been knowing for two years, knowing him for two years, I have been knowing him for two years. अब बात दोबारा से वही आ गई कि हमारे पास दो चीज़ें होनी चाहिए, परफेक्ट और कॉन्टीन्यूस। हम चेक करेंगे दोबारा से कि दो चीज़ें हमारे पास आ रही है या नहीं आ रही है। तो परफेक्ट बिल्कुल हमारे पास परफेक्ट है, हैव प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म, और कॉन्टीन्यूस, कॉन्टीन्यूस हमारे पास है तो सही लेकिन ये आ नहीं सकता क्योंकि कैसी वर्ब है, नॉन एक्शन वर्ब है। अब नॉन एक्शन वर्ब है तो कॉन्टीन्यूस में ये आ नहीं सकती और कॉन्टीन्यूस में नहीं आ सकती। इसका मतलब, इसका मतलब क्या हुआ, नॉन एक्शन वर्ब को आप कौन से टेंस में नहीं लिख सकते, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टीन्यूस टेंस के अंदर आप इसको नहीं लिख सकते। नॉन एक्शन वर्ब को आप प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टीन्यूस टेंस के अंदर नहीं लिख सकते। अब हम इसको ना तो प्रेजेंट इंडेफिनेट में लिख सकते हैं, ना हम इसको प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस में लिख सकते हैं, ना हम इसको प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टीन्यूस में लिख सकते हैं। तो हमारे पास क्या बचा, प्रेजेंट परफेक्ट बचा। अब प्रेजेंट परफेक्ट में लिखती हूँ बेटा मैं इसको, अगर मैं लिखूँ I have been known him for two years, I have been known him for two years, I have been known him for two years. अब दोबारा से वही दो चीज़ें होनी चाहिए हमारे पास, परफेक्ट भी और कॉन्टीन्यूस भी। अब परफेक्ट हमारे पास गिवन है, बिल्कुल सही बात है। अब बात करूँ मैं कॉन्टीन्यूस की, कॉन्टीन्यूस नहीं गिवन नहीं है हमारे पास, लेकिन क्या सेंस आ रही है कॉन्टीन्यूस की? क्या कहना चाह रही हूँ कि मैं उसे दो साल से जानता हूँ, मतलब दो साल तो मुझे हो गए उसे जाने हुए, ठीक है, और अब आगे भी जाने, आगे भी जानता ही हूँ मैं उसको, है ना। जैसे तीन साल हो जाएंगे तो कह दूंगा तीन साल से जानता हूँ, चार हो जाएंगे तो कह देंगे चार साल से जानता हूँ, पाँच हो जाएंगे तो कह देंगे पाँच साल से जानता हूँ। तो दैट मीन्स कि ये सेंटेंस बिल्कुल सही है। तो नॉन एक्शन वर्ब्स के साथ आप फोर को, फोर प्लस में ड्यूरेशन ऑफ टाइम को सिर्फ आप किस में यूज़ कर सकते हैं, प्रेजेंट परफेक्ट के अंदर यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो आप और तीनों टेंस में इसको नहीं लिख सकते हैं, सिर्फ आपको किस में लिखना पड़ेगा, प्रेजेंट परफेक्ट में, क्योंकि जो प्रेजेंट परफेक्ट है आपको वो परफेक्ट तो देता ही है, साथ में कॉन्टीन्यूस की सेंस भी देता है, कॉन्टीन्यूस की सेंस भी देता है। और हमें रिटर्न में कॉन्टीन्यूस चाहिए तो वो हम प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टीन्यूस लगाते हैं, लेकिन नॉन एक्शन वर्ब में हम रिटर्न में शो नहीं कर सकते उनको, क्योंकि वो नॉन एक्शन वर्ब I N G आ ही नहीं सकती, तो इसलिए हम उसको सिर्फ किस में लिखते हैं, प्रेजेंट परफेक्ट के अंदर लिखते हैं। समझ में आया सभी को? क्लियर है चीज़ें? वेरी नाइस, नोट डाउन कीजिए, देन बात आगे करेंगे। चलिए नेक्स्ट लिखिए, नेक्स्ट इसी में लिखेंगे, हम पढ़ चुके हैं present indefinite, present indefinite plus में फोर प्लस में duration of time, duration of time बिल्कुल सही था, ठीक है, मीनिंग हमारे पास आ रहा था। पास्ट इनडेफिनेट, अब नेक्स्ट लिखिए, नेक्स्ट जो लिखिए वो लिखिए पास्ट इनडेफिनेट प्लस में फोर प्लस में duration of time, duration of time, ठीक है। प्रेजेंट इनडेफिनेट प्लस में फोर प्लस में ड्यूरेशन ऑफ टाइम, मीनिंग आपके पास आ रहा था के लिए, और जो आपका एक्शन था वो ख़त्म हो जाता था जितना भी टाइम आपको गिवन है उसके बाद में, ठीक है। नेक्स्ट हम उस पर नहीं जाते थे। पास्ट इनडेफिनेट में देखिए, अगर मैं बोलूँ कि I worked, I worked in this, उसी सेंटेंस को लिख रही हूँ जो मैंने पीछे लिखा था, I worked in this company for two years, I worked in this company for two years. बेटा साथ साथ नोट कर लेना, अपने नोट्स ज़रूर बनाते रहना।
ठीक है, तो अब देखिए मैंने यहाँ पे क्या लगाया है, वर्ब की सेकेंड फॉर्म, और लास्ट में आपको क्या मिल रहा है, फॉर टू इयर्स। अब हम कह रहे हैं कि अब इसका मीनिंग क्या निकला आपके पास कि मैंने इस कंपनी में दो साल के लिए काम किया था। मैंने इस कंपनी में कितने साल के लिए काम किया था, दो साल के लिए काम किया था। लिख लेना जो हिंदी में लिखना चाहें कि मैंने इस कंपनी में दो साल के लिए काम किया था। ठीक है, इसका मतलब क्या है कि दो साल काम करके आपने फिर वो कंपनी छोड़ दी, दो साल काम करके आपने वो कंपनी छोड़ दी। तो यहाँ से आपने देखा कि पास्ट इनडेफिनेट में भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं, ये तीसरे साल पे नहीं गया, यहाँ पे भी आपकी ड्यूरेशन एंड हो गई, एक्शन एंड हो गया। समझ में आया? तो आप इनको प्रेजेंट इंडेफिनेट में लिख सकते हैं, पास्ट इंडेफिनेट में लिख सकते हैं, फोर प्लस में ड्यूरेशन ऑफ टाइम, ठीक है, प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस में नहीं लिख सकते, प्रेजेंट परफेक्ट में भी लिख सकते हैं, कॉन्टीन्यूस की हमें सेंस आती है, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टीन्यूस में तो हम लिख ही सकते हैं क्योंकि वहाँ पे हमारे पास परफेक्ट भी होता है और कॉन्टीन्यूस रिटर्न में भी होता है। क्लियर है सभी को, समझ में आया? ठीक है, मैं कुछ आपके पास क्वेश्चंस लिख रही हूँ, देन मेरे को करके दिखाना कि किस में आप लिख सकते हैं और किसमें नहीं लिख सकते हैं। चलिए लिखिए, सेंटेंस लिखिए, पहला सेंटेंस लिखिए, she sleeps for three hours. She sleeps for three hours. Next लिखिए, she is sleeping for three hours. She is sleeping for three hours. Next लिखिए, she have slept for three hours. She have been sleeping for three hours. And last लिखिए, she slept for three hours. She slept for three hours. बेटा वीडियो पॉज करके, वीडियो पॉज करके पहले इन क्वेश्चन को सॉल्व करना, देन इसका, इनका आंसर देखना, ठीक है, कि आपको चीज़ें समझ में आई हैं या नहीं, यहीं से क्लियर हो जाएंगी। देखिए पहला sentence, she sleeps for three hours, वह तीन घंटे के लिए सोती है, बिल्कुल सही बात है, प्रेजेंट इनडेफिनेट में हमने लिख दिया, ठीक है, चौथे घंटे पे नहीं जाती। She is sleeping for three hours, मतलब कंटिन्यू में है चीज़, कंटिन्यू में है और फोर और ड्यूरेशन है तो परफेक्ट भी होना चाहिए और कंटिन्यूस भी, कंटिन्यूस तो है लेकिन परफेक्ट नहीं है, तो सेंटेंस जो है वो गलत हो गया, प्रेजेंट कंटिन्यूस में नहीं आ सकता। नेक्स्ट देखिए, she have slept for three hours, परफेक्ट आ रहा है हमारे पास और आगे फॉर ड्यूरेशन है तो परफेक्ट भी आना चाहिए और कॉन्टीन्यूस भी। तो परफेक्ट हमारे पास है, कॉन्टीन्यूस के सिर्फ सेंस आ रही है क्योंकि उसने टाइम पे फोकस कर दिया, वर्क पे, एक्शन पे फोकस नहीं किया। तो सेंटेंस ये भी बिल्कुल सही है क्योंकि हमारे पास रिटर्न में नहीं है लेकिन सेंस वही दे रहा है। नेक्स्ट देखिए, she have been living for three hours, बिल्कुल सही बात है कि वह तीन घंटे से सो रही है, तो तीन घंटे में सो ली और आगे भी काम लगातार है, तो हमारे पास परफेक्ट भी गिवन है और कॉन्टीन्यूस उसने रिटर्न फॉर्म में भी दिया है, तो ये भी बिल्कुल सही है। लास्ट सेंटेंस देखिए, she slept for three hours, वह तीन घंटे के लिए सोई थी, तो तीन घंटे के लिए सोई थी, बिल्कुल सही बात है। तो आप इसको पास्ट इंडेफिनिट में भी लिख सकते हैं क्योंकि तीन घंटे के बाद वो उठ गई, फोर्थ आवर पे नहीं गई, है ना। तो सिर्फ आपने देखा कि किस में नहीं लिख सकते आप, प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस में नहीं लिख सकते। तो बेटा अभी अभी मैंने आपको आज की पूरी वीडियो में सिर्फ और सिर्फ फोर का यूज़ बताया है, सिर्फ और सिर्फ फोर का ही यूज़ बताया है। अभी हम टेंस पे नहीं पहुँचे हैं, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस पे नहीं पहुँचे हैं, हमने सिर्फ यूज़ सीखा है फोर का। क्लियर? ओके, तो आपको अगर लेक्चर पसंद आया है तो जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लेंगे। आप मुझे FESBOOK PAGE पे भी फॉलो कर सकते हैं, वो भी मेरा English by milan singh के ही नाम से है। TELEGRAM CHANNEL भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में नीचे मिल जाता है। ठीक है, आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, डिसलाइक भी कर सकते हैं अगर ना पसंद आए तो। ओके, और क्या कहते हैं, कमेंट करके आप मुझे बता सकते हैं कि आपको लेक्चर कैसा लगा। और बेटा प्लीज़ जिसने आज का लेक्चर देखा है डायरेक्ट वो पिछली वीडियोस ज़रूर देख लेना, तभी आपको ये चीज़ें और भी अच्छे से समझ में आएंगी। ठीक है, कि जो चीज़ मैंने यहाँ एक्सप्लेन नहीं की है, क्योंकि दोबारा एक्सप्लेन करूँगी तो कोई उसका बेनिफिट नहीं है, क्योंकि वो मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। ठीक है, तो इतना पढ़िए, बाकी की बातें कल करते हैं, कल के लेक्चर में करेंगे। ठीक है, ओके, बाय बाय बेटा, take care, God bless you.